नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। राहुल गांधी एक तरफ तो बात करते हैं कि Congress के अंदर डेमोक्रेसी है, हर व्यक्ति को अपनी राय रखने का अधिकार है, लेकिन जब अपनी राय रखने की बात आती है तो Congress अपने दोहरे चरित्र को दिखाने से बाज नहीं आती है। एक तरफ दिग्विजय सिंह सेना से सर्जिकल स्ट्राइक के सबूत मांग रहे हैं, उस पर राहुल गांधी का कहना है कि दिग्विजय सिंह की निजी राय है और Congress में उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हो सकती क्योंकि यहां डिक्टेटरशिप नहीं है, यहां पर डेमोक्रेसी है। डेमोक्रेसी के तहत Congress के अंदर अपनी राय रखने का सबको अधिकार है। लेकिन दूसरी तरफ एक Congress के बड़े नेता अनिल कुमार अंटोनी, अनिल अंटोनी केरल में मीडिया इंचार्ज हैं और संचार सेल के प्रमुख हैं, साथ ही ऑल इंडिया Congress कमेटी के सोशल मीडिया टीम में काम करते हैं, डिजिटल संचार टीम में भी काम करते हैं। वो AK Antony के बेटे हैं जो केरल के मुख्यमंत्री रह चुके हैं और केंद्र में रक्षा मंत्री रह चुके हैं। Congress के बड़े नेता माने जाते हैं। जब Congress 2014 में बुरी तरह हारी थी तो उसके बाद जो पैनल बनाया गया था कि किस तरीके से Congress को फिर से रिवाइव कराया जाए, उस पैनल के प्रमुख भी AK Antony थे। एंटोनी पैनल की रिपोर्ट जो आई थी वो Congress के लिए बड़ा चौंकाने वाला रहा था। तो बात कर रहे हैं अनिल एंटनी की, जिन्होंने Congress से इस्तीफा दे दिया। उन्होंने परोक्ष तौर पर पूरे Congress के नेतृत्व पर सवाल उठाए हैं और देखा जाए तो राहुल गांधी के ऊपर गंभीर आरोप लगाया है। उन्होंने जो बातें कही है वो Congress के लिए सदमे से कम नहीं है। और इससे भी बड़ी बात यह है कि उन्होंने केरल के ही दूसरे Congress के नेता Shashi Tharoor की सराहना की है, यानी कि अब केरल Congress में बड़ा विस्फोट होने वाला है, क्योंकि राहुल गांधी की नजर पिछले कुछ समय से केरल में बनी हुई थी। केरल से ही वो पिछले लोकसभा का चुनाव जीत कर आए हैं। इसलिए ये बात तो साफ है कि जहां-जहां राहुल के पैर पड़ेंगे Congress का विनाश सामने आएगा। तो अनिल एंटनी ने कहा कि जब बीबीसी की documentary सामने आई तो Congress का स्टैंड बिल्कुल कंफ्यूजन वाला था। Congress में व्यक्तिगत स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति की आजादी के लिए कोई जगह नहीं है। देश हित के मुद्दे पर Congress कंफ्यूज हो जाती है और देश विरोधी स्टैंड ले लेती है। यही बात बीबीसी की documentary को लेकर हुई, क्योंकि बीबीसी की documentary पूरी तरह से बायस्ड है और उन्होंने कहा कि जिस मानसिकता से बीबीसी की documentary बनाई गई है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बदनाम करने के लिए, वो सिर्फ भारत के प्रधानमंत्री के लिए नहीं है, बल्कि यहां के पूरे सिस्टम के खिलाफ है। जिस तरीके से documentary में जो फैक्ट को गलत तरीके से पेश किए गए हैं, साथ ही जिस तरीके से यहां के न्यायपालिका के ऊपर सवाल उठाए गए हैं, वो तो पूरे सिस्टम को कोलैप्स करवाने वाला है और Congress उसका समर्थन कर रही है। उन्होंने इसके खिलाफ Twitter पर लिखा था। उन्होंने कहा था कि ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन BBC एक सरकार की मीडिया हाउस है और ब्रिटेन संचालित मीडिया हाउस वही पौराणिक मानसिकता से ग्रसित है, प्रेजुडिस मानसिकता से ग्रसित है और इस पूर्वाग्रह के कारण भारत की न्यायिक व्यवस्था, भारत की सुरक्षा एजेंसी सबके ऊपर सवाल खड़ा करती नजर आ रही है, क्योंकि इनका मानना है कि भारत जैसे देश में स्वतंत्र न्यायपालिका, स्वतंत्र सुरक्षा एजेंसी हो कैसे सकता है। जिस तरीके से इस documentary में PM Modi के बारे में दिखाया गया है, जो उस समय गुजरात के चीफ मिनिस्टर थे, वो आश्चर्यजनक है, क्योंकि उन्हें एसआईटी से, सीबीआई से और सुप्रीम कोर्ट से क्लीन चिट मिल चुकी है। ऐसे में अगर ये documentary PM Modi के खिलाफ है, उनको इसका दोषी बताता है, तो इसका मतलब है कि सुप्रीम कोर्ट के ऊपर भी सवाल उठाया जा रहा है। इसका मतलब है कि सुरक्षा एजेंसियों के जांच के ऊपर भी सवाल उठाया जा रहा है। और जब ये सवाल एक विदेशी मीडिया जो उस सरकार के द्वारा संचालित की जाती है ये उठाती है, तो इसका मतलब है कि उसका विरोध करना देश हित में होगा, क्योंकि हमारे राष्ट्रीय संस्थानों के ऊपर यह सवाल उठाया जा रहा है। लेकिन जब उन्होंने ये सारी बातें लिखी और BBC के documentary के खिलाफ बोलना शुरू किया, तो उसके बाद उनका मानना है कि Congress की पूरी टीम उसके खिलाफ चली गई, उनके खिलाफ नफरत भरे शब्दों का इस्तेमाल किया गया। Twitter पर वही कांग्रेसी लोग जो प्रेम और प्यार की बात करते थे, जैसा उन्होंने कहा है, क्योंकि उनका निशाना राहुल गांधी की तरफ था, जो भारत जोड़ो यात्रा में नफरत को खत्म करके प्यार की दुकान चला रहे हैं। उन्होंने यही बात कही कि जो प्यार और प्रेम की बात करते हैं वो इस documentary का विरोध करने पर मेरे खिलाफ नफरत की बात करने लगे, अपशब्द लिखा जाना लगे, गाली गलौज किया जाना लगा, सोशल मीडिया पर हमें ट्रोल किया जाना लगा और वो ट्रोलिंग जो हो रही थी वो Congress के Twitter हैंडल से भी हो रही थी। इसका मतलब है कि व्यक्तिगत आजादी के साथ-साथ यहां पर अपनी राय रखने का कोई अधिकार नहीं है, यहां तक कि राष्ट्रहित के मुद्दे पर भी वो अपने विचार नहीं रख सकते, तो ऐसी पार्टी में रहने से क्या फायदा। यही नहीं, उन्होंने यह भी कहा कि Congress में काम करने का मतलब है कि उन चापलूसों चाटुकारों के टीम के साथ ही काम कर सकते हैं। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि ये Congress चापलूसों चाटुकारों के इर्द गिर्द ही काम करती है और इसका मतलब है कि उनका इशारा सोनिया गांधी और राहुल गांधी की तरफ है कि इन दोनों के चापलूसी करने वाले लोग ही Congress में रह सकते हैं। अब अनिल एंटनी ने यह गंभीर आरोप राहुल गांधी, सोनिया गांधी के ऊपर लगाए, Congress के ऊपर लगाए और इसके साथ ही Congress से इस्तीफा दे दिया। यह सबसे बड़ी वजह बनी, लेकिन इसके पीछे भी एक राजनीति केरल में Congress के अंदर चल रही है, क्योंकि उन्होंने Congress, Congress के शीर्ष नेतृत्व राहुल गांधी, सोनिया गांधी के ऊपर तो सवाल उठाए, लेकिन एक व्यक्ति केरल में Congress का है जिसकी उन्होंने सराहना की और वो है Shashi Tharoor. Shashi Tharoor आजकल Congress में बिल्कुल ही इग्नोर कर दिए गए हैं, दरकिनार कर दिए गए हैं, अलग थलग काम कर रहे हैं। और अनिल एंटनी ने Shashi Tharoor का समर्थन करते हुए कहा है कि Shashi Tharoor ने उन्हें जनसंपर्क में सब लोगों से मिलाया, अलग-अलग संस्थानों से मुलाकात करवाई, उन्होंने मेरे विचार की सराहना की और मेरा साथ भी दिया। इसलिए Shashi Tharoor जैसे लोगों की जरूरत Congress में है, यानी कि उनके साथ वो समर्थन करते हुए नजर आए। अब सबसे बड़ी बात तो यह है कि ये दो बड़े नेता, एक AK Antony का बेटा जो Congress के लिए युवा चेहरा माने जाते थे केरल के लिए, वहां पर Congress के मीडिया सेल ही सिर्फ नहीं देख रहे हैं, जब बल्कि युवा Congress में भी उनकी बड़ी भूमिका रही है। Congress के वो बड़े प्रचारक रहे हैं और इसलिए AK Antony के बेटे होने के साथ-साथ वो Congress के लिए केरल में अहम भूमिका अदा कर सकते थे। दूसरी तरफ Shashi Tharoor जो इस बीच केरल में दौरे पर निकले हुए हैं, उनके हर प्रोग्राम के बाद Congress असहज महसूस करने लगती है, क्योंकि उन्होंने भी पिछले कुछ समय से जो दौरे किए हैं उसमें Congress की नहीं बल्कि अपने नेतृत्व की बात कर रहे हैं। वो कैथोलिक चर्च के पादरियों से मिल रहे हैं, वो नायर सर्विस सोसाइटी से मिल रहे हैं, वो अलग-अलग संगठनों के मेंबर्स और उनके अधिकारियों से मिल रहे हैं। साथ ही वो उन जनसंपर्क यात्रा भी कर रहे हैं जिससे Congress का कोई लेना देना नहीं है। इसके खिलाफ अनुशासन कमेटी ने भी उनको नोटिस जारी कर दिया कि आप जहां-जहां जाते हैं वहां के Congress पदाधिकारियों से आप इसकी सूचना दें। इसलिए Shashi Tharoor और Congress के बीच पहले से ही ठनी हुई है और अब अनिल एंटनी भी उनके साथ आ गए। AK Antony की बात जहां तक है, वो भी इस बीच राहुल गांधी और Congress के नेतृत्व पर कई सवाल उठा चुके हैं। वो तो 2014 के बाद से ही सवाल उठाते रहे हैं, क्योंकि जब 2014 में Congress की हार हुई थी तो उसके बाद उन्होंने जो असेसमेंट किया था, हार के कारणों पर चर्चा की थी, उसके बाद बताया था कि Congress सबसे पहले PM Modi को, यानी कि मोदी मोदी करना छोड़ दे। पहले तो बात यह है कि मुद्दों की चर्चा की जाए, न कि मोदी की बात की जाए। और दूसरी बात यह है कि Congress को यह सोचना चाहिए कि उनके संगठन में कैसे लोग हैं और संगठन के लोग किन मुद्दों पर चर्चा कर रहे हैं। तीसरी बात यह है कि Congress को तुष्टीकरण की नीति पर चलने से रुकना चाहिए। हालांकि कुछ समय तक AK Antony की बात को राहुल गांधी ने माना था। उन्होंने अलग-अलग मंदिरों में जाकर पूजा अर्चना की, वो सॉफ्ट हिंदुत्व पर चलने लगे, जनेऊधारी ब्राह्मण बन गए, लेकिन धीरे-धीरे उनके चापलूसों चाटुकारों ने उस मुद्दे को खत्म कर दिया और फिर से ये भारत जोड़ो यात्रा में मुस्लिम तुष्टिकरण करने लगे। इसलिए AK Antony ने फिर कहा था कि भारत जोड़ो यात्रा अपनी जगह है, लेकिन भारत जोड़ो यात्रा में जिस तरीके से एक वर्ग विशेष को यानी मुस्लिमों को तुष्टिकरण के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, उससे Congress चुनाव नहीं जीतेगी। किसी भी देश में जो लोकतांत्रिक देश है वहां बहुसंख्यकों को नाराज करके चुनाव नहीं जीता जा सकता है। और अब उनके बेटे ने Congress से इस्तीफा दे दिया, यानी कि केरल में Congress में बड़ा विद्रोह हो चुका है। और अनिल एंटनी, shashi tharoor जो पहले ही एक दो बार ये संकेत दे चुके हैं कि वो संघ के खिलाफ नहीं बोलेंगे, जबकि Congress के कई नेताओं ने यूथ Congress के जो फेस्टिवल हुआ था उसमें भी और केरल के कई सभाओं में, कई प्रोग्राम में उनसे जबरदस्ती ये कहा गया कि आप संघ के विचारों के खिलाफ बोलें, लेकिन उन्होंने मन-, मना कर दिया, इनकार कर दिया। तो इन दोनों की जोड़ी और केरल के अंदर जो Congress का पूरा का पूरा संगठन है, जो इन लोगों के साथ है, वो सारे के सारे नए विकल्प की तलाश कर रहे हैं। और दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी को भी इन चेहरों की जरूरत है। जिस तरीके से अनिल एंटनी ने राहुल गांधी और सोनिया गांधी के ऊपर सवाल उठाए हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के समर्थन में बात किए हैं, इससे तो यही लगता है कि उनका रुख भी भारतीय जनता पार्टी की तरफ है। और दूसरी ओर shashi tharoor भी लगातार जो दौरे कर रहे हैं, संघ के खिलाफ बोलने से बच रहे हैं, Congress से दूरी बना रहे हैं, तो उससे यही लगता है कि वो भी Congress छोड़कर भारतीय जनता पार्टी के साथ आने वाले हैं। यानी कि अगले विधानसभा चुनाव तक और उससे भी पहले देखा जाए तो लोकसभा चुनाव से पहले केरल Congress में बड़ा विद्रोह होने वाला है। AK Antony के बेटे AK Antony भी और साथ ही shashi tharoor पूरे के पूरे Congress के संगठन के साथ एक नया विकल्प की तरफ तलाश कर रहे हैं। उसमें भारतीय जनता पार्टी भी एक पड़ाव हो सकता है और अगर उन्होंने भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन किया तो Congress केरल में खत्म हो जाएगी। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।